नमस्कार दोस्तों दोस्तों क्या आपके गुट्णों में हच से ज़्यादा दर्द होता है क्या आपके गुट्णों में अब टक टक की आवाज आने लगी है अगर हां तो इसका मतलब है कि आपके गुट्णों के जोड अब किसने लगे है उनमें से ग्रीस खतम हो गया है जिसके करण आपको एहसानिय दर्द भी होता है और दोस्तों ये 40 की उमर पार करते करते 90% से ज्यादा लोगों में हो जाता है जिससे वो एक बार अगर बैठ जाएं तो उट नहीं पाते हैं और अगर उट जाएं तो फिर वो चलने में दिक्कत करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों अगर आपने अपने चैनल वनस्पती दर्शन और फायदे को सब्स्राइब नहीं किया है तो उसे जरूर सब्स्राइब कर लें क्योंकि यहाँ पर हैल्ट टिप्स बिल्कुल नेचरल आपको प्रोवाइड की जाती है दोस्तों आपने हरा वाला नारियल तो देखाई होगा उसका पानी लोग बड़े चाफ से पीते हैं अगर वो नारियल का पानी सुबह खाली पेट पिए आप चाहे तो जब पीना शुरू करें यानि कि आज से अगर आप पीना शुरू कर रहें तो आज एक बार एक से करवा ले और चेक कर ले अपने गुट्टों को और एक महिने बाद फिर से एक से करवा ले प्रिणाम खुद चेक करें ध्यान रहें पर्दी दिन पीना है सुबह खाली पेट हरे नारियल का पानी दूसरी डाइट दोस्तों आप शुद पनीर घर पर ही बनाएं दूद से सुबह शुबह कम से कम सो ग्राम पनीर या अधिक जितना पचा सकते हैं उतना पर्दी दिन खाएं बस एक महीने में ही आपको हैरान कर देने वाला प्रेणाम दिखाई देगा आपके गुटनों में से दर्द एकदम गायब हो जाएगा दोस्तों तीसरा नुस्का गुटनों के दर्द में आप कनेर के पत्तों के तेल की मालिश कर सकते हैं अगर आप अभी बताए गई किसी एक खुरा के साथ साथ ये मालिश भी करते हैं तो आपको शोप परतिशत फायदा जरूर मिलेगा अभी तो आपके गुटनों का दर्दूर हो गाई साथ के साथ बुढ़ापे में भी कभी आपको इसकी शिकायत नहीं होगी इस ग्रेलू डाइट और नुस्के से आप अपने गुटनों में नेचरल ग्रीस डाल सकते हैं और फिर वो बुढ़ापे में भी आपको दोखा नहीं देगा दोस्तों आप ये डाइट प्लान जरूर अपने गुटनों के लिए अपनाएं और बताएगाई तेल की मालिश अवश्य करें और स्वेम ही अपने गुटनों में इसका असर महसूस करें तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो इसके लिए जरूर कमेंट करें वीडियो को लाइक और शेर करना बिलकुल नहीं भूलें और हमसे जुडने के लिए जरूर हमारी चैनल को सब्स्राइब करें धन्यवाद दोस्तों दोस्तों सब्स्राइब करें अपने इस चैनल वनस्पती दर्शन और फायदे को और साथ में दी गई गंती को जरूर बजाएं ताकि आपको हर वीडियो को नोडिवेशन समय पर मिलता रहे कुछ यहा हुआ है